Hello guys, good morning to all of you. आज का हमारा टॉपिक है प्रोसीजर फॉर registration कि अगर क्या है आप अपने आप को GST में रजिस्टर करवाना चाहते हो, आपको GST registration number चाहिए, तो उसके लिए आपको क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे, क्या प्रोसीजर होता है अगर आप अपने आप को GST में रजिस्टर करवाना चाहते हो। तो GST registration की जितनी भी प्रोसीजर है वो सारी आपकी मेंशन है सेक्शन नंबर 26 में। जो आपका ये सेक्शन 26 है वो क्या कहता है कि GST में रजिस्टर करवाना एक 3 स्टेप प्रोसीजर है, यानी 3 स्टेप्स होते हैं जब आप अपने आप को GST में इनरोल करवा रहे हो। फर्स्टली आप application दोगे किसके लिए, फॉर registration. एक बार आपने अप्लाई कर दिया उसके बाद क्या होगा, वेरिफिकेशन होगी application की, और वो वेरिफिकेशन होकर आपके पास आएगी एक approval, and lastly issue कर दिया जाएगा registration का certificate. देखो वैसे तो बहुत सिंपल लग रहा है, सारा चीज़ें है भी सिंपल ही, बट कुछ प्रोविजंस हैं जो इन सभी स्टेप्स को पूरा करते हुए फॉलो करने पड़ेंगे किसी भी एप्लीकेंट को। यानी अगर क्या है आप GST में इनरोल कर रहे हो तो अप्लाई कैसे करेंगे, वेरिफिकेशन कैसे होगी और कैसे फिर वो certificate इशू किया जाएगा, उनके रिगार्डिंग कुछ रूल्स हैं, कुछ प्रोविजंस हैं जो बने हुए हैं। वन बाय वन बात करते हैं। फर्स्टली बात करते हैं application फॉर registration कि जब आप क्या करोगे, अप्लाई करोगे registration के लिए, तो वहाँ पर कौन-कौन से प्रोविज़न अप्लाई होंगे। फर्स्ट है form and manner of registration, कि किस तरीके से आपको registration के लिए form भरना है। तो जो registration के लिए form भरना है वो form भरा जाएगा form number form GST registration zero one, यानी GST registration zero one form में एक पर्सन को जो GST में इनरोल करना चाहता है अप्लाई करना पड़ेगा। ये जो पर्टिकुलर form है हर पर्सन को भरना पड़ेगा, एक्सेप्ट अगर आप क्या हो TDS कट करने वाले हो, TCS कट करने वाले हो, या, या फिर आप क्या करने वाले हो, एक नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन हो, या फिर आप किसी भी ऑनलाइन इंफॉर्मेशन को सप्लाई कर रहे हो। देखो ये चारों ही पर्सन हमने पहले पढ़े थे, कौन-कौन से, कि अगर क्या है एक एनआरआई टैक्सेबल पर्सन है, या आप टीडीएस काटते हो या टीसीएस कलेक्ट करते हो या फिर आप ऑनलाइन इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हो, जहाँ पर हमने बात की थी कि आपका प्रोवाइड करने वाला आउटसाइड इंडिया वाला है और जिसको इन्फॉर्मेशन दी जा रही है वो विद इन इंडिया है। इन चार केसेस को छोड़कर बाकी जो भी पर्सन क्या करना चाहता है, जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करना चाहता है, उसे क्या करना पड़ेगा, GST registration zero one form में अप्लाई करना पड़ेगा। और इस पर्टिकुलर form में क्या क्या इन्फॉर्मेशन देगा वो, वो देगा अपना PAN number, mobile number and email address. और जितनी भी ये इन्फॉर्मेशन है ये उस पर्टिकुलर स्टेट या यूनियन टेरिटरी में दी जाएगी जहाँ पर आप जीएसटी में अपने आप को रजिस्टर करवाना चाहते हो। सेकंड है online verification of PAN, mobile number and email address की जो तीनों इन्फॉर्मेशन हमने पिछले पॉइंट में सबमिट करवाई थी form के अंदर, GST registration zero one के अंदर, अब उस सारी इन्फॉर्मेशन को वैलिडेट किया जाएगा कि वो इन्फॉर्मेशन सही है या नहीं है। तो देखो सारी इन्फॉर्मेशन एक जगह से तो वैलिडेट होगी नहीं। PAN नंबर चेक करने के लिए कि आपने जो PAN नंबर दिया है वो सही है या नहीं, यानी आपका ही है या नहीं, तो जो आपका सीबीडीटी है यानी central board of direct taxes है, उनके पास जो भी पर्टिकुलर कस्टमर होते हैं जो इनकम टैक्स की रिटर्न भरते हैं, यानी PAN नंबर का सारा रिकॉर्ड उनके पास होता है, तो उनके पास से आप चेक करोगे, उस PAN नंबर को वेरीफाई करोगे, यानी central board of revenue act 1963 के अंदर जो आपका सीबीडीटी है उसके पास सारा डाटाबेस मेंटेन होता है हर पर्सन के PAN नंबर का, तो वहाँ से आप चेक करोगे कि जो PAN नंबर दिया गया है वो सही है या नहीं है। सेकेंडली आपको Mobile no. वेरीफाई करना है। Mobile no. को वेरीफाई करने के लिए ओटीपी भेजा जाएगा उस Mobile no. के ऊपर जिसको वो वैलिडेट करना चाहते हैं। थर्डली email id, तो email id को भी वेरीफाई करने के लिए एक ओटीपी भेजा जाएगा। ये ओटीपी उसी email id पर भेजा जाएगा जो आपने प्रोवाइड की है, यानी Mobile no. के लिए अलग ओटीपी भेजा जाएगा Mobile no. पर, और email id के लिए email id पर ओटीपी भेजा जाएगा। इस तरीके से ये तीनों इन्फॉर्मेशन वैलिडेट कर ली जाएंगी, चेक कर ली जाएंगी कि सही है या नहीं है। थर्ड है generation and communication of temporary reference number, यानी अगर क्या है सक्सेसफुली आपका PAN नंबर आपका Mobile no. और आपका email address वेरीफाई हो जाता है, यानी वो सारे चीज़ सही मिलती हैं, तो एक टेम्परेरी रेफरेंस नंबर यानी एक रेफरेंस आईडी जनरेट होगी जो आपको क्या कर दी जाएगी, कम्युनिकेट कर दी जाएगी, जिसका यूज़ करके आप फर्दर जो GST registration की प्रोसेस को कर पाओगे। यानी एक नंबर जनरेट होगा जो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, पहले वो जनरेट होगा उसके बाद आपको दे दिया जाएगा। फोर्थ है submission of application in part B of form GST registration zero one. तो देखो जो ये हमने पहले बात की थी GST registration zero one form की, इसके दो पार्ट होते हैं। जो ये सारी इन्फॉर्मेशन जाती है वो पार्ट ए में जाती है। अब पार्ट बी को भरने के लिए आप क्या करोगे, इस रेफरेंस आईडी जब आपको मिल चुकी है उसके बाद आप क्या करोगे, बाकी सारी डिटेल्स को जो भी मांगी गई होगी किसके साथ, आप अपने साइन के साथ यानी अपनी रेफरेंस नंबर को यूज़ करके जो आपको थर्ड पॉइंट में प्रोवाइड किया गया है, जो आपका एप्लीकेंट होगा वो इलेक्ट्रॉनिकली सबमिट करेगा application को पार्ट बी में इसी form के, जो कि क्या होगा, ड्यूली साइन होगा और जो जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर होंगे पोर्टल पर उन सारों के साथ दिया जाएगा। यानी जितने भी डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो सारे, और आप अपने साइन करके part B of GST registration zero one form में उस सारे इन्फॉर्मेशन को सबमिट करोगे। एंड लास्ट होगी आपकी Acknowledgment कि जैसे ही आपकी application रिसिप्ट होगी तो आपको इलेक्ट्रॉनिकली इशू कर दी जाएगी इस बात की Acknowledgment, यानी आपको ये बता दिया जाएगा कि आपकी जो application है वो रिसीव हो गई है। जब भी हम कहीं कोई form भरते हैं तो हमारे पास क्या आ जाती है, एक Acknowledgment आ जाती है कि आपका जो application है वो रिसीव हो गया है, यानी वो Acknowledgment आपको दे दी जाएगी और जो Acknowledgment है वो दी जाएगी form GST registration zero two में, यानी ज़ीरो टू form में आपके पास Acknowledgment आ जाएगी कि आपकी application रिसीव हो गई है। इन फाइव स्टेप्स के साथ आपकी application फॉर registration हो गई है, यानी आपने अप्लाई अपने registration के लिए कर दिया है। अब काम आएगा डिपार्टमेंट का वेरीफाई करने का आपकी application को और फिर आपको अप्रूव करने का। अब उस वेरिफिकेशन के में भी कुछ प्रोविजंस हैं जो फॉलो होंगे, उनको डिस्कस कर लेते हैं। अब फर्स्ट स्टेप होगा आपका approval for grant of registration, यानी आपने जो application सबमिट करवाई थी जब हम अप्लाई कर रहे थे, अब उस application को वेरीफाई किया जाएगा, चेक किया जाएगा कि जो आपने इन्फॉर्मेशन दी थी वो सही है या नहीं है। तो जो भी आप application दोगे उसको approval के लिए एक प्रॉपर officer के पास भेज दिया जाएगा। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है, प्रॉपर officer का मतलब होता है उस पर्टिकुलर काम को करने के लिए सबसे सही officer जो है, जिसके, जिसका वो काम है, उस officer के पास आपकी application सबमिट कर दी जाएगी। उसको जैसे ही वो application फॉरवर्ड होगी वो क्या करेगा, उस application को चेक करेगा, उसकी इन्फॉर्मेशन को चेक करेगा, साथ में जो डॉक्यूमेंट्स आपने सबमिट करवाए होंगे उनको चेक करेगा और अगर क्या है आपने जितनी भी इन्फॉर्मेशन या डॉक्यूमेंट्स दिए थे वो सबसे सेटिस्फाई हो जाता है तो वो क्या कर देगा, आपकी application को अप्रूव कर देगा कि आपकी जो application है वो बिल्कुल सही है और आपको क्या है registration certificate दे दिया जाएगा। और ये सारा काम करने के लिए प्रॉपर officer के पास तीन दिन का समय होता है, यानी जिस दिन आप application दोगे उसके तीन दिन के अंदर अंदर उसको जो application है चेक करके आपकी approval भेजनी होती है। अब ये तो था कि उस आपने जो भी इंफॉर्मेशन दी वो सबसे सेटिस्फाई है तो आपकी application को वो अप्रूव कर देगा, बट ज़रूरी नहीं है कि सारी इंफॉर्मेशन सारे डॉक्यूमेंट से वो सेटिस्फाई हो। हो सकता है उसे कोई कोई चीज़ ऐसी हो जो और चाहिए हो, या फिर किसी चीज़ के रिगार्डिंग वो पूरी तरीके से सेटिस्फाई ना हो, वो चाहता हो कि आप उस चीज़ को उसे क्लैरिफाई करो, तो यानी आपकी application में उसे deficiency लग सकती है, कोई ना कोई कमी लग सकती है। तो अगर उसको आपकी application में कमी लगेगी, यानी इन केस ऑफ deficiency क्या होगा, वो क्या करेगा, जैसे ही वो आपके application को में देखेगा कि उसके डॉक्यूमेंट से या इंफॉर्मेशन से वो सेटिस्फाई नहीं है, तो वो क्या करेगा, आपको एक नोटिस इशू करेगा और जो वो नोटिस होगा वो आपको दिया जाएगा in form GST registration zero five, यानी GST registration form five नहीं ज़ीरो थ्री। जो वो क्या करेगा, जैसे ही वो देखता है कि आपके form में उसे कुछ कमी लग रही है, वो आपको एक नोटिस इशू करेगा इन form ज़ीरो थ्री में। जो ये नोटिस होगा वो तीन दिन के अंदर अंदर, तीन दिन के अंदर अंदर उसे आपके application का रिस्पॉन्स देना होता है। तो चाहे उसे वो अप्रूव करनी हो, चाहे उसे क्लैरिफिकेशन चाहिए हो, हर चीज़ में उसी के पास तीन ही दिन है ये सारा काम करने के लिए। तो जैसे ही application उसके पास मिलेगी उसके तीन दिन के अंदर अंदर उसे अगर जो भी आपकी application में कमी लगती है, चाहे उसे कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, चाहे उसे कोई डॉक्यूमेंट चाहिए, या फिर वो आप किसी रिगार्डिंग आपसे क्लैरिफिकेशन लेना चाहता है, आपसे कुछ पूछना चाहता है, उस केस में उसे वो सारी बात जो भी उसे पता लगानी है GST registration zero three form में वो बात आपको कहनी पड़ेगी। जैसे ही आपको form मिलेगा, यानी आपको नोटिस जैसे ही मिलेगा, उसके बाद आपके पास सात दिन का टाइम होगा उस नोटिस को रिप्लाई करने का। यानी जो इन्फॉर्मेशन, जो डॉक्यूमेंट, जो क्लैरिफिकेशन आपसे प्रॉपर officer ने मांगी है, उसको उनके पास भेजने के लिए आपके पास सात दिन का टाइम होगा। और आप जो ये सारी इन्फॉर्मेशन भेजोगे वो भेजोगे form GST registration zero four में, यानी ज़ीरो थ्री form में उसने आपको नोटिस भेज दिया। अब उस नोटिस का रिप्लाई आपको सात दिन के अंदर अंदर ज़ीरो फोर form में करना है, जिसमें आप क्या भेजोगे, आप भेजोगे वो डॉक्यूमेंट, वो इन्फॉर्मेशन या वो क्लैरिफिकेशन जो उसने मांगी होगी। अब जैसे ही आप उसको वो पर्टिकुलर चीज़ जो उसने मांगी है वो दोगे, उसके बाद दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो approval आएगी या तो रिजेक्शन होगा। यानी आपने जो इन्फॉर्मेशन, डॉक्यूमेंट या क्लैरिफिकेशन दी है, अगर प्रॉपर officer उससे सेटिस्फाई हो जाता है तो उस केस में वो आपकी application को अप्रूव कर देगा। उस approval के लिए भी उसके पास सात दिन का टाइम होगा, यानी जिस दिन आपने उसको को रिप्लाई किया होगा उसके सात दिन के अंदर अंदर वो उसको अप्रूव कर देगा। अगर क्या है वो आपके सबमिट जो क्लैरिफिकेशन है, डॉक्यूमेंट है, इंफॉर्मेशन है, उससे सेटिस्फाई नहीं होता है तो उस केस में उसको क्या भेजना पड़ेगा, उसको विद रीज़न इन राइटिंग, यानी लिखकर इस बात का रीज़न बताना पड़ेगा कि क्यों आपकी application को रिजेक्ट किया जा रहा है। जो वो ये रिजेक्शन बताएगा वो वो बताएगा form GST registration zero five में, यानी ज़ीरो फाइव form में वो राइटिंग में बताएगा कि क्यों आपकी application को रिजेक्ट किया गया है। ठीक है, अगर वो सेटिस्फाई होगा तो एक्सेप्ट कर लेगा, नहीं होगा तो आपसे क्लैरिफिकेशन मांगेगा, उस क्लैरिफिकेशन से वो सेटिस्फाई होगा तो अप्रूव कर देगा, अदरवाइज आपकी application को रिजेक्ट कर देगा और उसका रीज़न आपको बता देगा। थर्ड जो प्रोविज़न है, स्टेप सेकंड ही है आपका, पॉइंट थर्ड की बात कर रहे हैं इसके अंदर की, वो है आपका डीम्ड approval और registration. यानी कुछ केसेस ऐसे होते हैं जहाँ पर आपकी जो approval है वो डीम्ड कर ली जाती है। डीम्ड approval का मतलब होता है कि एक्चुअल में approval दी नहीं गई है, बट फिर भी मान लिया जाएगा कि approval दे दी गई है। वो कब होगा, देखो मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि तीन दिन का टाइम होगा जब ओरिजिनल application आएगी, उसके बाद प्रॉपर officer के पास तीन दिन का टाइम होता है। और अगर आप उसको कोई क्लैरिफिकेशन देते हो तो उसके बाद उसके पास अप्रूव करने के लिए सात दिन का टाइम होता है। तो अगर प्रॉपर officer नॉर्मल application के तीन वर्किंग डेज के अंदर और क्लैरिफिकेशन के रिगार्डिंग सेवन वर्किंग डेज़ के अंदर कोई भी एक्शन नहीं लेता है, यानी ना approval भेजता है ना रिजेक्शन भेजता है, तो मान लिया जाएगा कि उसने आपकी application को अप्रूव कर दिया है। ठीक है, यानी अगर वो कुछ भी नहीं बोलता है रिक्वायर्ड टाइम में तो मान लिया जाएगा कि आपकी application को एक्सेप्ट कर लिया गया है। अब क्या है, आपने अप्लाई कर दिया registration के लिए, वेरिफिकेशन हो गई और आपको approval भी मिल गई, अब आपको दिया जाएगा registration certificate. और जब ये registration का certificate दिया जाता है तो कुछ प्रोविजंस इस पर भी अप्लाई होते हैं, यहाँ भी आपको फॉलो करने पड़ते हैं, उनको और डिस्कस कर लेते हैं हम। फर्स्ट है आपका grant of registration certificate and GST identification number. ये क्या कह रही हैं कि सबसे पहले क्या किया जाएगा, जैसे ही आपकी application अप्रूव होगी आपको एक certificate दे दिया जाएगा और जो वो certificate है वो दिया जाएगा in form GST registration zero six में, यानी ज़ीरो सिक्स form में आपको certificate इशू कर दिया जाएगा। उस certificate में क्या-क्या लिखा होगा, वो certificate बताएगा आपकी प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस, यानी जो मेन एड्रेस है आपका वो बताएगा। इसके साथ साथ अगर आपकी कोई एडिशनल प्लेस है बिजनेस की जहाँ से आप बिजनेस कर सकते हो वो बताएगा। और जो ये सारी इन्फॉर्मेशन है आपके बारे में जो बताई जाएगी वो बताई जाएगी थ्रू कॉमन पोर्टल, यानी जो GST का पोर्टल है, जो साइट है, उसके ऊपर आपके अकाउंट पे ये इन्फॉर्मेशन डाल दी जाएगी। जो सारी इन्फॉर्मेशन है ज़ीरो सिक्स form में आएगी और उसमें लिखा होगा कि मेन प्लेस आपकी बिजनेस की कौन सी है और एडिशनली किस प्लेस से आप बिजनेस कर सकते हो। certificate देने के बाद इसके साथ साथ आपको एक GST आइडेंटिफिकेशन नंबर दिया जाएगा। GST यानी goods and services identification number, यानी आपका जो GST नंबर होता है वो एक यूनिक नंबर होता है जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि GST नंबर किसका है। तो वही कह रहे हैं कि आपको एक GST आइडेंटिफिकेशन नंबर दे दिया जाएगा। वो जो आइडेंटिफिकेशन नंबर होगा वो एक 15 डिजिट का नंबर होगा, ठीक है, जिसमें इस पहले दो करेक्टर तो होंगे आपके स्टेट कोड के, यानी आपने किस पर्टिकुलर स्टेट में अपने आप को रजिस्टर करवाया है या यूनियन टेरिटरी में रजिस्टर करवाया है उसको बताएंगे। जैसे हरियाणा का एचआर है, उस तरीके से आपको बता दिया जाएगा। फिर नेक्स्ट टेन डिजिट आपके PAN नंबर के होंगे, यानी जो आपका PAN नंबर होगा वो टेन डिजिट नंबर होता है, तो यहाँ पर जो नेक्स्ट टेन डिजिट होंगे आपके PAN नंबर को बताएंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट टू होंगे वो दो करेक्टर होंगे एंटिटी कोड के लिए, ठीक है, यानी आपको अलग से बताने के लिए कि आपको का नंबर कुछ अलग अलग है दूसरों से, तो वो उसको अलग करने के लिए कुछ एंटिटी कोड आपको दिया होगा अलग से। और लास्टली एक चेकसम करेक्टर होगा। ये चेकसम करेक्टर डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक तरीका होता है जिसके थ्रू सारी चीज़ें चेक करती है आपका डिपार्टमेंट की, यानी जो आपकी बाकी की चौदह डिजिट हैं उन्हीं के ऊपर कुछ कैलकुलेशन लगाकर फिफ्टींथ नंबर को डिसाइड किया जाता है, तो वो एक चेकसम करेक्टर होगा। तो आपको certificate दे दिया जाएगा जीरो सिक्स form में और साथ में एक GST आइडेंटिफिकेशन नंबर इशू कर दिया जाएगा। सेकंड है आपका effective date ऑफ registration, कि आपकी जो registration है आपने करवाया है वो किस दिन से माना जाएगा कि आप GST में रजिस्टर हो चुके हो। तो देखो, अगर क्या है आपने जो application दी है वो इसीलिए दी है क्योंकि आपके लिए कंपल्जन था, यानी इन केस application जो है आप क्या की, मान लो आपकी थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस कर गई थी और उस केस में आप अप्लाई कर रहे थे, तो जिस दिन आप लायबल हुए कि आप अप्लाई करो GST के लिए, यानी जिस दिन आपकी थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस हुई, अगर आप उसके तीस दिन के अंदर अंदर अप्लाई कर देते हो तो उस केस में जिस दिन आप लायबल हुए थे पे करने के लिए GST या उसमें रजिस्टर होने के लिए, उसी दिन से आप GST रजिस्टर्ड मान लिए जाओगे। दोबारा रिपीट कर रही हूँ कि कोई भी पर्सन क्या होता है कि मान लो उसकी थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस हो जाती है, यानी अब वो क्या हो गया है या किसी भी रीज़न से अब उसे के लिए कंपलसरी हो गया है कि उसे GST में रजिस्टर करवाना पड़ेगा, तो जिस दिन वो लायबल हुआ कि उसे अपने आप को GST में रजिस्टर करवाना पड़ेगा, अगर वो उसके तीस दिन के अंदर अंदर application सबमिट कर देता है registration के लिए, तो जिस दिन वो लायबल हुआ था GST पे करने के लिए, ठीक उसी दिन से वो एक रजिस्टर्ड पर्सन मान लिया जाएगा। और अगर क्या है वो तीस दिन के अंदर इशू नहीं करता है application को, यानी सबमिट नहीं करवाता है, तो उस केस में जिस दिन उसको registration मिलेगा, यानी जिस दिन उसे ग्रांट किया जाएगा registration, उसी दिन से वो लायबल होगा GST पेयर की तरह। तीस दिन के अंदर अंदर अप्लाई कर देता है तो जिस दिन लायबल हुआ GST पे करने के लिए उस दिन से, और अगर वो नहीं करता है तीस दिन के अंदर अंदर तो जिस दिन उसे registration दिया जाएगा, ग्रांट होगा, उसी दिन से वो GST रजिस्टर्ड माना जाएगा। थर्ड है Digit digitally signed by the proper officer, यानी जो भी Registration certificate इशू किया जाएगा वो प्रॉपर officer यानी जिसने उस application को चेक किया है, जो भी सही officer है वो क्या करेगा, उसको डिजिटली साइन करेगा उस Registration certificate को, बिना साइन के certificate वैलिड नहीं होगा। And lastly time limit to issue certificate, कि जो ये certificate देना होता है डिपार्टमेंट को, इसके रिगार्डिंग भी एक टाइम लिमिट है। वो टाइम लिमिट क्या होगी, देखो हमने क्या बोला था, नॉर्मली तीन दिन में आपकी application का रिप्लाई करेगा प्रॉपर officer, और अगर आपने क्लैरिफिकेशन दी है तो क्लैरिफिकेशन के केस में, यानी जब deficiency थी उस केस में वो सात दिन के अंदर अंदर रिप्लाई करेगा कि आपको certificate दिया जाएगा या नहीं, यानी आप अप्रूव हो या नहीं। तो जब ये सेट टाइम ख़त्म होगा, यानी नॉर्मल application में तीन दिन ख़त्म होंगे और deficiency वाले में सात दिन ख़त्म होंगे, तो उसके ख़त्म होने के बाद प्रॉपर officer के पास तीन दिन का टाइम होगा आपको certificate इशू करने के लिए। यानी इस टाइम पीरियड के तीन दिन या सात दिन वाले टाइम पीरियड के ख़त्म होने के बाद तीन दिन का टाइम और होगा डिपार्टमेंट के पास आपको certificate को इशू करने के लिए। ठीक है, यही था आपका प्रोसीजर कि सबसे पहले आप क्या करोगे, अप्लाई करोगे registration के लिए। जो अप्लाई किया जाएगा registration के लिए, वहाँ पर कुछ थे कि आप किस form में करोगे, फिर आप क्या इन्फॉर्मेशन दोगे, फिर वो वेरीफाई होगी, देन एक रेफरेंस आईडी जनरेट होगी, उसके बाद उस रेफरेंस आईडी का यूज़ करके आप पार्ट बी में कुछ इन्फॉर्मेशन दोगे, फिर आपके पास Acknowledgment आएगी कि आपकी application रिसीव हो गई है। उसके बाद क्या होगा, सेकंड स्टेप में जो प्रॉपर officer है उस application को चेक करेगा, अगर उसे सही लगती है तो अप्रूव कर देगा कि आपकी application सही है। अगर वो अप्रूव नहीं करता है, उसे कुछ कमी लगती है, तो वो ज़ीरो थ्री form में ही बताएगा कि उसे क्या कमी लगी है, यानी एक नोटिस इशू करेगा जिसका सात दिन के अंदर अंदर आप zero form zero four form में रिप्लाई करोगे। उस रिप्लाई के बेस पे या तो वो आपके application को अप्रूव कर देगा या रिजेक्ट कर देगा। अगर रिजेक्ट करेगा तो ज़ीरो फाइव form में बताएगा कि उसने रिजेक्ट क्यों की है, और अगर वो सेट टाइम पीरियड में काम नहीं कर पाता है तो डीम्ड approval मान ली जाएगी। उसके बाद हमने बात की इशू ऑफ certificate की, कि जो आपका certificate है वो ज़ीरो सिक्स form में आपको दे दिया जाएगा और साथ में आपको एक GST आइडेंटिफिकेशन नंबर दे दिया जाएगा जो फिफ्टीन डिजिट का एक नंबर होगा। फिर आपकी डेट क्या मानी जाएगी, अगर आप जिस दिन लायबल होते हो उसके तीस दिन के अंदर अंदर अप्लाई कर देते हो तो जिस दिन लायबल हुए वो effective date मान ली जाएगी, और अगर आप तीस दिन के अंदर नहीं करते हो तो जिस दिन आपको certificate registration का मिलेगा उस दिन आप मान लिए जाओगे कि आपने GST के अंदर इनरोल कर दिया है। फिर जो आपका पर्टिकुलर certificate होगा वो क्या होगा, डिजिटली साइन होगा प्रॉपर officer के द्वारा। जब तक वो साइन नहीं होता है तब तक वो वैलिड नहीं माना जाता। और जो डिपार्टमेंट है उसके पास सेट टाइम पीरियड के बाद तीन दिन का टाइम होता है आपको certificate इशू करने का। तो ये थी आपकी थ्री स्टेप प्रोसेस GST में अपने आप को रजिस्टर करवाने की। I hope clear हुआ होगा। स्टिल कोई डाउट हो you can ask me in comment section. Video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.